Hello everyone, welcome to another video. Guys, मैं पिछले एक साल से देख रहा हूँ जितने भी हमारे आर्टिस्ट भाई हैं सब लोग बिल्कुल बेरोज़गार हैं। मुझे मैसेजेस मिलते हैं, काफ़ी सारे लोग बोलते हैं सर आप कुछ कीजिए, कुछ बताइए जिससे हम अर्न कर सकें। बिकॉज देखो ना, हमारी तो आर्टिस्टों की तो सोर्स ऑफ इनकम वही होती है कि हम कहीं परफॉर्म करते हैं, शोज़ करते हैं, बट ये पैंडमिक की वजह से एक साल से कोई शोज़ नहीं हो रहे हैं और आगे भी पता नहीं है कि कितने टाइम तक चले, तो अब हमें ही कुछ करना पड़ेगा। तो मैंने अपने एंड से रिसर्च की, मुझे एक टूल मिला जिससे आप ऑनलाइन लाइव जा सकते हो, Facebook पे भी, यूट्यूब पे भी। और मज़े की बात यह है कि ज़ीरो फॉलोअर से आपकी अर्निंग स्टार्ट हो जाएगी, उसमें monetisation feature भी है। इसीलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ और आपको एक एक चीज़ बताऊंगा। सिर्फ आर्टिस्ट नहीं, चाहे आप गेमिंग करते हो, इंटरनेट पे कैसे भी आप लाइव जाना चाहते हो, इससे जा सकते हो बिल्कुल प्रोफेशनली। और मुझे मैसेजेस मिलते हैं, सर बताओ आप इतनी प्रोफेशनल अच्छी लाइव स्ट्रीम कैसे करते हो। तो यही है रीज़न। मैं आपको पता है मैं हर एक चीज़ शेयर करता हूँ। तो आज मैं इसका प्रॉपर ट्यूटोरियल देने वाला हूँ आप लोगों को, जिसमें कि एक एक चीज़, एक एक feature बताऊंगा, कैसे वर्क करेगा, क्या क्या करना है, हर एक चीज़ ध्यान से देखिएगा, पूरी वीडियो देखनी है। चलो मेरी कंप्यूटर स्क्रीन पे चलते हैं और इसको मैं प्रॉपर एक्सप्लेन कर देता हूँ। तो चलिए मैं आ गया हूँ अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पे
और इस platform का नाम है Flutin Live, जिसको यूज़ करते हुए हम YouTube और Facebook पे लाइव जा सकते हैं।
ना कि सिर्फ कंप्यूटर, आप फ़ोन से भी इजीली ये सारे टूल्स फीचर्स यूज़ कर सकते हैं। तो ये इसका लैंडिंग पेज है और मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अदरवाइज़ नॉर्मली आप भी अगर सर्च करोगे flutin dot com slash creator तो आपके लैंडिंग लैंडिंग पेज मिल जाएगा। इसके बाद आपको नॉर्मली इसमें लॉगिन करना है। लॉगिन आप Facebook से कर सकते हो, ईमेल आईडी से कर सकते हो, ठीक है। आपने जब लॉगिन कर लिया तो आपको कुछ ऐसा इंटरफेस शो होगा जिसमें आप सबसे पहले अपनी प्रोफाइल सेटअप करोगे। प्रोफाइल के लिए आप नाम दोगे और जो आपके पेज का यूआरएल है, ठीक है, वो इसके साथ कनेक्ट करोगे, इसमें पेज का यूआरएल दोगे, अपनी कैटेगरी, म्यूज़िक है, कॉमेडी है, you know dance है, एक्टिंग है, कुछ भी आप अपनी कैटेगरी और टैग्स भी डालोगे। बिकॉज जैसे हम यूट्यूब पे टैग्स डालते हैं ना, वैसे ही आप टैग्स डालोगे जिसमें म्यूज़िक से रिलेटेड बातें रखोगे। सारे सोशल मीडिया हैंडल्स को भी आप कनेक्ट कर लोगे और लास्ट में आप बायो भी डाल दोगे इसमें अपने बारे में सब कुछ। उसके बाद चैनल्स की बारी आती है तो चैनल्स में आप अपना Facebook कनेक्ट करोगे, जहाँ से आपने लाइव जाना है ऑफकोर्स। हाँ, Facebook पेजेस हो गए, आपका Facebook अकाउंट्स हो गए, जैसे ये मैंने मैंने अपने कुछ पेजेस कनेक्ट किए हुए हैं, साथ में अपना यूट्यूब चैनल भी कनेक्ट किया है। तो आप यहाँ कनेक्ट यूट्यूब, उसके बाद आपका जो भी चैनल्स होंगे उसकी लिस्ट आ जाएगी, आप जिस भी चैनल पे लाइव जाना चाहते हैं उसको कनेक्ट कर सकते हैं इसके साथ। और ये कुछ परमिशंस मांगेगा, बट ये बिल्कुल सेफ़ है। ये परमिशंस इसलिए मांग रहा है ताकि आ, हमारे जितने भी you know live chat के कमेंट्स वगैरह है वो यहाँ पे दिखा सके, रीड कर सके हर एक चीज़। तो सेफ़ है, जितने भी ऑनलाइन लाइव टूल्स हैं वो ऐसे ही काम करते हैं। तो इसके बाद अपने सारी चीज़ें जितने भी आपके you know pages है, यूट्यूब चैनल है, वो सब लिंक कर लिया आपने। इसके बाद आप नॉर्मली लाइव भी जा सकते हैं, ठीक है। गो लाइव नाउ पे क्लिक करके आप लाइव जाएंगे। उसके बाद आपकी जित यूट्यूब चैनल और पेजेस के you know options आ जाएगा। आप इसका टॉगल ऑन कर सकते हैं जिस पे भी आप लाइव जाना चाहते हैं। तो जैसे मैंने यहाँ पे अपना एक Facebook पेज और यूट्यूब चैनल का ऑन रखा। इसके बाद इंपॉर्टेंट ये monetisation, monetisation में बाय मी अ ड्रिंक, अब ये बहुत अच्छी चीज़ है बाय मी अ ड्रिंक। जैसे यूट्यूब पे स्वीट सुपर चैट होती है, सेम ये चीज़ है। तो जो आपके ऑडियंस आपका शो देख रही होंगी यहाँ पे लाइव, तो वो आपको ड्रिंक ऑफर कर सकते हैं, वो आपको ड्रिंक एज अ गिफ्ट दे सकते हैं, ठीक है। और जो कि लेटर ऑन मतलब कि ड्रिंक आपके लिए मनी है बेसिकली, तो वो आपको गिफ्ट दे सकते हैं, जैसे हम यूट्यूब वगैरह पे भी होता है। तो ये एक सोर्स ऑफ इनकम है इसमें, जो कि अमेजिंग लगा मुझे। इसके बाद सिंपली आप ये आपका ये इंटरफेस शो हो गया, जिसमें आप कैमरा ऑन कर सकते हो तो आपकी शक्ल दिखेगी, माइक ऑन कर सकते हो। स्क्रीन शेयर का फीचर सबसे बेस्ट जो मुझे लगा वो स्क्रीन शेयर का फीचर है, जिसको आप यूज़ करके you know classes दे सकते हो, ऑनलाइन म्यूजिक क्लासेस दे सकते हो, किसी भी तरीके की क्लासेस दे सकते हो, और भी कुछ भी गेमिंग वेमिंग करते हो, स्क्रीन शेयर आपके बड़े काम का है। इसके बाद ये जो चैट है यहाँ पे हमारी सारी चैट शो होगी। ड्रिंक्स का ये जो ऑप्शन है यहाँ पे, अगर कोई हमारे को you know drink offer करेगा वो। कैप्शन ये है जो जिससे कि आपकी जो लाइव स्ट्रीम है वो बिल्कुल you know professional नज़र आएगी। जैसे इसमें मैं यहाँ पे अभी लिख रहा हूँ follow me on follow me on YouTube, ठीक है। ऐसे आप Instagram का भी डाल सकते हो और किसका भी। तो ये जो आपने कैप्शन डाला, ये जब आप लाइव होंगे तो जैसे ही देखिए यहाँ पे शो हो रहा है, ये बिल्कुल ऐसे शो होगा, तो ये बड़ा प्रोफेशनल लगता है। अब आप सोच रहे होंगे यहाँ ऊपर ये Flutin Live का जो ये एक वाटर मार्क आ रहा है ये अजीब लगेगा, तो आप इसको बंद भी कर सकते हो। बहुत अच्छा फीचर है, आप इसको बंद कर सकते हो, ठीक है। कौन से चैनल पर अगर आप मान लो दो जगह लाइव हो, यूट्यूब पर भी लाइव हो, Facebook पर भी लाइव हो, कहाँ से आपको कितने लोग देख रहे हैं वो आप यहाँ से देख सकते हो। अब आते हैं मेन चीज़ पे, इवेंट्स। ये पहले के इवेंट्स जो भी मैंने क्रिएट किए हैं वो है इवेंट जो मैं बोल रहा था ना टिकट, कि आप टिकट सेल कर सकते हो अपने शो की टिकट, तो वो है। तो हम पहले एक इवेंट सेट कर लेते हैं जिसमें मैंने इवेंट का कोई भी नाम रख दिया, डेट रख दिया, पहले से शेड्यूल करोगे, अगले हफ्ते का मान लो आपने इवेंट रखा है तो आपने शेड्यूल कर दिया, उसके बाद एक हफ्ता पूरा आप उसकी मार्केटिंग करो, Instagram पे भी उसको प्रमोट करो, Facebook पे भी प्रमोट करो, प्रमोट करो, व्हाट्सएप पे भी, ताकि आपको उस दिन आपकी टिकट ज़्यादा से ज़्यादा बिके, ठीक है। उसका कैटेगरी सेलेक्ट कर लो, टैग्स डाल दो जैसे यूट्यूब पे डालते मैंने बताया था, उसकी पूरी डिस्क्रिप्शन लिख, लिख दो कि आप इस इवेंट में, इस शो में करने क्या वाले हो, क्या चीज़ परफॉर्म करने वाले हो, जिसको देखने के लिए लोग आए, तो पूरा एक्सप्लेन करना है आपको जब तक ये पूरा ग्रीन नहीं हो जाता, मतलब जितनी इसकी वर्ड्स की लिमिट है वो पूरी ना हो जाए। उसके बाद आपको सेव कर लीजिए इसको, तो इवेंट क्रिएट हो गया। इसके बाद इवेंट क्रिएट करने के बाद भी आप ये जो बेसिक इन्फॉर्मेशन है इसको एडिट कर सकते हो। मान लो आप आपने अभी इवेंट कर लिया, उसके बाद आपको कल लगता है कि इसमें थोड़े चेंजेस करने चाहिए, डेट चेंज करनी है, फॉर एग्जांपल आपको नाम चेंज करना है, या जो सबसे ऊपर ये आपने इमेज लगाई है प्रोफेशनल लगना चाहिए तो एक पोस्टर प्रॉपर बना लीजिए, तो एडिट वेडिट भी कर सकते हो इसको अच्छे से। मोनेटाइजेशन की बात है, यहाँ पे आपने मोनेटाइजेशन ड्रिंक वाला ऑप्शन ऑन कर लेना, जैसे यूट्यूब पे हम करते हैं सुपर चैट वाला, जिससे कि आपकी ऑडियंस आपको ड्रिंक देगी।
नेक्स्ट देखिए ये रिक्वेस्ट, ये भी बहुत अच्छा फीचर है। देखो इसमें क्लियर लिखा है allow your viewer to pay you by making request like wishes, shout out etcetera. कहने का मतलब ये है आपकी ऑडियंस आपको डायरेक्टली भी पे कर सकती है अगर आप उनकी कोई you know request पूरी करते हो या कोई शाउट आउट देते हो या कुछ भी। तो ये भी एक बहुत अच्छा फीचर है। मतलब ये तीन चीज़ें टिकट्स के साथ साथ ये भी बहुत इंटरेस्टिंग है।
और इवेंट टिकट जो मैं अभी बात कर रहा था उसको भी ऑन कर सकते हैं। दोबारा देखिए, ये देखो इवेंट टिकट्स, इसको आप ऑन करेंगे, इसमें आप अपनी मर्जी से अमाउंट डालेंगे, ठीक है। जैसे कि अभी मैंने पचास रुपये लिख दिया कि पचास रुपये कोई देगा मुझे तो मेरा शो शो देख सकता है। तो बस इसका आप लिंक इवेंट का आप शेयर करोगे सारी जगह। और यहाँ चैनल्स, किन किन चैनल्स पे कहाँ कहाँ आपको लाइव जाना है इस इवेंट पे, आपने उनको ऑन कर दिया, जिन पे नहीं जाना है उसको ऑफ कर दिया इस टॉगल को यूज़ करते हुए। तो कुछ ऐसा सीन है गाइस, देख लीजिए इतने फीचर्स है इसमें, फीचर्स से भरा हुआ है। अभी मैं कुछ चीज़ें और है जो आपको बतानी, सेव एंड पब्लिश आप कर सकते हैं क्योंकि आपने शेड्यूल कर दिया वो उसी दिन लाइव जाएगा। और अच्छा, जिस दिन आपने ये इवेंट रखा उससे पंद्रह मिनट पहले आपको यहाँ आना है, ठीक है ना, ये इंपॉर्टेंट है। तो आपका ये पूरा लाइव वो हो जाएगा, इवेंट सेट हो जाएगा बिल्कुल। इसके अलावा ये देखिए, जब आप आपका इवेंट you know जब आप लाइव जाएंगे तो कुछ ऐसा नज़र आएगा। सारे वही चीज़ें हैं जो हम गो लाइव नाउ में हमने किया था, ऑलमोस्ट सारी चीज़ें वही है, वही कैप्शन, हर एक चीज़ आप अपने अकॉर्डिंगली कस्टमाइज़ कर सकते हो जैसा आप चाहो। तो इसके बाद इसमें you know revenue sharing की बहुत सारी चीज़ें होती है। अभी पेमेंट्स का भी दिखा सकता हूँ। ये देखो जो शेयर का ऑप्शन है, यहाँ पे आप इसका यूज़ करते हुए शेयर कर सकते हो। अच्छा, इसके बाद ये जो ऊपर कॉइन्स शो हो रहे हैं, जैसे मेरे यहाँ पे भी 14 कॉइन्स शो हो रहे हैं, तो यही है रेवेन्यू हमारा, जो हमारे को ड्रिंक्स आ रही हैं या फिर जो हमारे टिकट्स बिक रही हैं वो इस कॉइन्स में कन्वर्ट होंगी, ठीक है। और कॉइन्स जब हम इसका कभी भी पे आउट ले सकते हैं, हमारे कॉइन्स हो गए, हमें चाहिए कि हमारा पैसा हमें मिल जाए वापस, तो हम उसको कभी भी रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि ये हमें भेज दें। और कुछ अमाउंट ये फ्लूटिन अपने पास रखता है और कुछ अमाउंट हमें देता है। तो कुछ ऐसा सीन है गाइस, बहुत इंपॉर्टेंट टूल है ये मेरे अकॉर्डिंगली देखा जाए तो। आ, आपके यहाँ पे जैसे कि सब्सक्राइबर्स वगैरह, आपकी पूरी प्रोफाइल इवेंट यहाँ पे व्यू, सब्सक्राइबर्स, कितनी ड्रिंक्स आई, कितनी रिक्वेस्ट आई, ये सब भी आपको दिखेगा। तो अमेजिंग है, ठीक है। यहाँ पे अच्छा मैं पेमेंट बताना भूल गया, ये देखो नीचे सबसे नीचे जो पेमेंट ऑप्शन है, जस्ट अ मोमेंट, ये हाँ सबसे पहले फैंस, फैंस देख लीजिए एक बार, इसको समझ लीजिए। ये देखिए यहाँ पे आपके जितने भी सब्सक्राइबर्स और जो भी फॉलोअर्स नंबर ऑफ व्यू है वो सब आएगा। पेमेंट्स इसमें ये अभी चौदह रुपये, तो ये सिर्फ टेस्टिंग में ही था देखो। तो ये यहाँ से आप अपना बैंक अकाउंट लिंक कर सकते हो, अदरवाइज़ you know Paytm वगैरह, यूपीआई वगैरह ये सब लिंक कर सकते हो, जहाँ से आप अपनी पेमेंट लेते रहोगे। तो गाइस मेरे अकॉर्डिंगली ये एक ऐसी चीज़ है जो हम कंसिडर कर सकते हैं, ठीक है। अभी भी हम नॉर्मली भी लाइव जाते हैं यूट्यूब पे, Facebook वगैरह पे, बट उससे हम कुछ अर्न नहीं कर पाते हैं, ठीक है। आप Facebook पे लाइव जाकर अगर आप थोड़ा भी अर्न कर पाओ, धीरे धीरे जब आप रेगुलरली मान लो हफ्ते में चार बार लाइव जा रहे हो, डेली लाइव जा रहे हो आप, तो अर्निंग भी फिर उसी हिसाब से होगी। तो दो चार महीने में आप काफ़ी अच्छा इससे कर सकते हो। तो मुझे बड़े काम का लगा, मैं भी यूज़ करता हूँ, तो I thought कि आप लोगों के साथ शेयर किया जाए। I hope video अच्छी लगी होगी, काम की लगी होगी, नॉलेजेबल लगी होगी और अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब मत करना भूलिए चैनल को। Thanks for watching.